तस्वीरे हम आपको दिखा रहे हैं, बीजेपी हेड़कौर्टर की तस्वीरे महिलाओं में किस तरह से जो शाई है, प्रधान मंत्री नरेंद्र मुदी का इंतिजार है, अभी कुछी देर पहले ये तस्वीरे हमने आपको दिखाई है, जहाँ पर बीजेपी के जो तमाम 2020 को लेकर जश्न तो होगा ही, और खबर सामें ये भी आ रही है, प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी का समोधन भी होगा, लेकिन आपको बता दे कि आज जो है, वो क्योंकि मद्दप्रदेश की जो पहली लिस्ट है, वो सामने आ चुकी है, वो सीटे चुनी गई थी, जिन सी राता, क्या फिर कल सुबह वो नामों की घोशन भी जो है, वो बीजेपी की तरफ से की जा सकती है, क्योंकि 2018 में आपको याद होगा, मद्दप्रदेश में भी, राजस्थान में भी, साथी 36 गड़, तीनों ही राज्यों में बीजेपी को हारका सामना करना पड़ा था, भल कुछ दिन पहले ही जब 37 सीटों पर कैंडिडेट्स के नामों की घोशना की गई थी, वो सीटे थी, जिस पर 2018 में बीजेपी को हारका सामना करना पड़ा था, यहाँ प्रदर्शन पर अच्छा नहीं था, ताकि पहले से जो प्रित्याशी हैं वो अच्छी तैयारी कर ले, जो तमाम उपलब्धिया हैं बीजेपी की वो जनता तक पहुँचा सके, क्योंकि तीनों ही राज्यों में बीजेपी और कॉंग्रिस के बीच काटी की टकर देखी जा रही है, लेकिन इन सब के बीच देखे के इंदरी जुनाव समिती की बैठक में तो शामिल होंगे ही, प तक देखे कारकरता बीजेपी की सरे से जी टॉंटी की काम्याबी को लेकर गद गशे और जब तमाम राष्य ध्यक्ष देश से वापस अपने विदेश पहुचे, अपने अपने देशों में पहुचे तो किस सरे से वो पिर्धानमंत्री नरेंद्रु मोदी की जी टॉंटी हैं क्या कि रहे हैं वहनों से वारी एक बड़ सुरिये जरा हुआ है नरेंद्र मोदी जी ने जी ट्वेंटी की सफलता भारत में दोहजार 23 में वान अर्थ वन फेमिली वन फ्यूचर वसुधाय वकुंदकम का सही मायने में अर्थ नरेंद्र मोदी जी ने दुनिया को दिया ह हमारे सास्त्रों में लिखा है यह मेरा है वह दूसरे का है गड़ना लगू चेतसाम ऐसी सोच बहुत छोटी बुद्धी वालों की है उदार चरिता नाम तू वसुधाय वकुंदकम और भारत ने अपने उदार चरित्र का परच्य दिया है हम जी ट्वेंटी में भारत की को सेलेब्रेट कर रहे हैं कॉंग्रेस को किसने रोका सेलेब्रेट करने से कॉंग्रेस को अगर देश को अपना समझना है तो मोदी जी की सफलता में सेलेब्रेट करो लेकिन देश की सफलता को तो सेलेब्रेट करो मैं देख रहा हूं यहां इतने लोग है कोई हर्याना से आ आया है कोई दिल्ली के गलियों से आया है हम नरेंद्र मोदी जी को इसलिए सम्मानित करने आई है कि नरेंद्र मोदी जी का भारत के अध्यक्ष के रूप में एक भी प्रस्ताव एक कौमा भी नहीं लगाया गया किसी देश के द्वारा पारित हुए और अब जी ट्वेंटी जी ट्वेंटी वन भी हो गया क्योंकि अपरिका यूनियन हमारे यहां शामिल हुआ तो अगर इसको इतने जिनको काले देश अश्वेत देश कहकर के दुनिया कई बार पिरस्कार करती रही उसको भारत में सम्मान दिया अपरि अगर इसका मतलब की विपक्ष की सोच बहुत चोटी हो गई है अगर शायद हो जाए उनको आजादी है वह करें वह बताए मिटिंग करें लेकिन अभी तो मैं देख रहा हूं आमादमी पार्टी का एक नेता जो सांसद है रागव चड़ा जी वह कह रहें इंदरा जी हिटलर थी